Crash course of physics का ये छठवां लेक्चर है। तो आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे work power और energy, कार्य ऊर्जा और शक्ति के बारे में पूरी डिटेल में पढ़ेंगे। जो जो क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं उन सभी के कंसेप्ट हम इस वीडियो में आपको बता देंगे कि क्या क्या आपसे पूछे जा सकते हैं। तो work power energy, कार्य शक्ति और ऊर्जा जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है, आपको ये मालूम भी होना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं, बहुत इजी है। सबसे पहला टॉपिक हमारा देखिए क्या है, कार्य। सबसे पहला टॉपिक जो है वो है कार्य। कार्य को इंग्लिश में बोला जाता है वर्क। अब इसकी जो ट्रेडिशनल इसकी परिभाषा वो देख लीजिए, फिर मैं आपको बारीकी से समझाता हूँ होता क्या है। इसकी जो ट्रेडिशनल परिभाषा है वो क्या है, कार्य की माप लगाए गए बल तथा बल की दिशा में वस्तु के विस्थापन के गुणनफल के बराबर होता है। इसका मतलब क्या है, कार्य की माप मतलब जो कार्य का मान होता है वो लगाए गए बल, मतलब किसी वस्तु पर लगाए गए बल और उसी बल की दिशा में हुए विस्थापन के गुणनफल को कार्य कहते हैं। इसका मतलब ये क्या कह रहा है समझिए। अगर ये m द्रव्यमान की कोई वस्तु है, m द्रव्यमान की कोई वस्तु है, अगर मैं इस पे F बल से खींचता हूं और इसी दिशा में विस्थापन होता है, मतलब थोड़ी देर में ये यहाँ पहुंच जाती है, थोड़ी देर बाद, है बहुत इजी मगर बहुत स्टूडेंट इसमें कंफ्यूज हो जाता है, ध्यान समझिए। M द्रव्यमान की वस्तु पर F बल लगाया और ये थोड़ी देर बाद इधर पहुंच गई, तो विस्थापन कितना हुआ, ये विस्थापन हुआ। तो जो कार्य का मान होगा ना वो होगा कार्य बराबर बल गुणे उसी दिशा में विस्थापन, जिस दिशा में बल लगा है उसी दिशा में विस्थापन, दोनों के गुणनफल को क्या कहते हैं, कार्य कहते हैं। और कार्य जो होता है एक अदिश राशि होता है। कार्य क्या होता है, एक अदिश राशि होता है, ठीक है। ये कार्य क्या है, एक अदिश राशि है। अब मैं इसको अच्छे से फिर से समझाता हूँ दूसरा एग्जांपल लेकर। अगर बाई चांस हमारे पास ऐसा हो, ये m द्रव्यमान की वस्तु दी गई है, अब ये रास्ता है, ये इधर से जाएगा। अब कई बार होता है ना, धागे से बांध के हम खींचते हैं ऊपर की तरफ, तो F बल इधर की तरफ लगा रहे हैं हम, और जो वस्तु थोड़ी देर बाद इधर पहुंच गई है। अब देखिए क्या हुआ, विस्थापन तो इस दिशा में हुआ है, विस्थापन क्या हुआ, इस दिशा में हुआ, मगर बल जो लग रहा था वो इस दिशा में लग रहा था, मतलब विस्थापन इस दिशा में है, बल इस दिशा में, तो इसके बीच का कोण कितना है, थीटा है। इसके बीच का कोण कितना है, थीटा। तो अब कैसे निकालोगे, तो हमें ये करना पड़ेगा, अब बल का एक घटक लेना पड़ेगा जो विस्थापन की दिशा में है। आपने फॉर्मूला याद किया होगा अगर आपको आता होगा, बल इंटू विस्थापन इंटू कॉस थीटा, यही होता है कार्य, अगर दोनों के बीच में कुछ कोण है। मगर ये आया कैसे, मैं आपको बारीकी से समझाने जा रहा हूं। अब देखिए, ये बल है इस दिशा में ना, इस दिशा में हमें बल निकालना है जिस दिशा में विस्थापन है। अगर देखिए मैं इस बल को ऐसे लिख देता हूं F, और इस दिशा में हमें बल निकालना था, मतलब D की दिशा में बल निकाला था, तो मैंने सफिक्स में इसके D मान लिया, ठीक है। इसके बीच में कोण कितना है, थीटा है। अब एक लाइन मैंने यहाँ खींच दी। अब एक आपको राइट एंगल ट्रायंगल दिख रहा होगा, एक त्रिभुज दिख रहा है, समकोण त्रिभुज दिख रहा है ना। अगर ये हमारा क्या है, कर्ण, और ये क्या है, आधार, ये हाइपोटेनियस है और ये बेस है। ये कर्ण हमें मालूम है और आधार निकालना है। आधार मतलब इस दिशा में बल का मान हमें निकालना है। और आपको मालूम होगा कि कॉस थीटा बराबर क्या होता है, आधार बटा कर्ण। तो आधार क्या है यहाँ पर, एफ डी, और कर्ण कितना है हमारा, जो ओरिजिनल फोर्स है एफ। अब एफ डी का मान यहाँ से कितना आ जाएगा, F into cos theta, F into cos theta. और एफ डी हमने क्या माना था, एफ डी हमारा क्या था, एफ डी था विस्थापन की दिशा में लगने वाला बल, जो कि हमारा कितना निकल के आया, एफ कॉस थीटा निकल के आया। अब कार्य कितना हो जाएगा, अब कार्य की परिभाषा से कार्य होता है जिस दिशा में विस्थापन हुआ है उस दिशा में कितना बल लग रहा है, उस दिशा में बल कितना लग रहा है, एफ डी, और विस्थापन डी हुआ है। एफ डी का मान रख दिया तो एफ कॉस थीटा, यहाँ पे डी, ये कॉस थीटा हो जाएगा। तो ये कार्य बराबर क्या हो जाएगा, एफ डी कॉस थीटा। तो आपको क्या याद रखना है, कार्य कितना होगा यदि दोनों के बीच कोण जीरो है। यहाँ एफ भी इसी दिशा में, डी भी इसी दिशा में, अगर दोनों के बीच में एंगल कोण जीरो है तो एफ इंटू डी हो जाएगा, एफ इंटू डी हो जाएगा। अगर दोनों के बीच में कुछ कोण है तो एफ डी कॉस थीटा, ये फॉर्मूला यूज करेंगे। दोनों ही केस में जो कार्य आएगा वो अदिश राशि होगी। अदिश राशि मतलब कार्य का केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं होती है, ठीक है। और कार्य का जो मात्रक होता है, एस आई मात्रक होता है, वो होता है जूल, ठीक है, जूल होता है। कार्य का एस आई मात्रक क्या होता है, जूल। अगर इसे हम फंडामेंटल में प्रदर्शित करें, मतलब मूल राशियों में प्रदर्शित करें, मूल मात्रक के रूप में प्रदर्शित करें, तो हमने क्या लिखा था, work is equal to F into D है, ठीक है। अगर दोनों के बीच में कोण जीरो है, क्योंकि कॉस थीटा का कोई मात्रक तो होता ही नहीं। अब बल का मात्रक क्या होता है, अब कार्य का मात्रक लिखने के लिए बल का मात्रक फंडामेंटल के रूप में, मतलब फंडामेंटल मतलब जो हमारी फंडामेंटल राशियां थी, मूल राशियां थी उनके रूप में। जैसे कार्य का क्या हो जाएगा, kilogram metre per second square, और ये विस्थापन का क्या होता है, मीटर होता है, तो ये मीटर स्क्वायर हो जाएगा। जूल मात्रक एसआई में, या अगर एसआई में या एमकेएस में अगर हम इसे फंडामेंटल के रूप में प्रदर्शित करें, मतलब मूल मात्रक के रूप में प्रदर्शित करें, तो ये kilogram metre square per second square हो जाएगा। होप आपको समझ में आ गया हो। और हमारा अगला जो टॉपिक है वो है ऊर्जा।
अगला टॉपिक क्या है? ऊर्जा। ऊर्जा देखिए, ऊर्जा देखिए समझिए बहुत ही इजी है। जो किसी वस्तु की कार्य करने की क्षमता को उस वस्तु की ऊर्जा कहते हैं। आप एक वस्तु है मान लिया, आपकी कार्य करने की क्षमता जो है वही ऊर्जा कहलाती है, सिंपल सी बात है। और ऊर्जा क्या होती है? एक अदिश राशि है। एक क्या है? अदिश राशि है। और ऊर्जा का मात्रक भी जूल ही होता है। ऊर्जा का मात्रक भी क्या होता है? जूल होता है। मात्रक ऊर्जा का क्या होता है? वो जूल होता है। ठीक है, उसके बाद आपको टॉपिक समझना, जब भी कोई वस्तु कार्य करती है ना, जब भी कोई वस्तु कार्य करती है तो उसके अंदर ऊर्जा आ जाती है, उसके अंदर ऊर्जा आ जाती है। वो उस ऊर्जा को हम कहते हैं यांत्रिक ऊर्जा। उस ऊर्जा को क्या कहते हैं? यांत्रिक ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा। ठीक है, अब यांत्रिक ऊर्जा दो प्रकार की होती है, एक काइनेटिक ऊर्जा और एक पोटेंशियल energy. काइनेटिक energy मतलब गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है? गतिज ऊर्जा। और पोटेंशियल energy का मतलब स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा। तो आप समझ गए ना, कार्य द्वारा प्राप्त ऊर्जा जो होती है वो यांत्रिक ऊर्जा कहलाती है। मतलब को, कोई भी वस्तु कोई भी कार्य करेगी तो उसके अंदर यांत्रिक ऊर्जा आ जाएगी। यांत्रिक ऊर्जा बोले या कि दो प्रकार की ऊर्जा जो आ जाती है, एक होती है गतिज ऊर्जा और दूसरी होती है स्थितिज ऊर्जा। अब आपको समझ में आ जाएगा, पहले हम बात करेंगे गतिज ऊर्जा। जब भी कोई वस्तु किसी वेग से जाती है ना, तो किसी वेग से आगे बढ़ती है तो उसके अंदर क्या आ जाती है? गतिज ऊर्जा आ जाती है। मान लिया कोई वस्तु है, एम द्रव्यमान की कोई वस्तु है, ये किसी वेग v से जा रही है, किसी वेग v से जा रही है, तो इसके अंदर कौन सी ऊर्जा होगी? गतिज ऊर्जा होगी। तो उस गतिज ऊर्जा को, काइनेटिक energy को अगर हम लिखें, उसकी वैल्यू होती है one by two M V square, one by two M V square, where M is the mass of this object. मतलब जो m होगा इस ऑब्जेक्ट का क्या होगा, इस वस्तु का द्रव्यमान होगा, और v जो होगा वो क्या होगा, इसका वेग होगा। तो गतिज ऊर्जा क्या हो जाएगी, एक बटा दो एम वी स्क्वायर। और ये एक स्थिति, ये एक अदिश राशि है, ये एक क्या है, अदिश राशि है। कोई भी ऊर्जा आ जाएगी वो अदिश राशि होगी। और मात्रक क्या होगा, जूल होगा। मात्रक क्या होगा, जूल। जो कार्य का है वही इसका मात्रक है। अब स्थितिज ऊर्जा कब आती है, जब वस्तु की स्थिति में, नाम से पता लग रहा है, जब वस्तु की स्थिति में परिवर्तन किया जाता है तो उसके अंदर स्थिति ऊर्जा आ जाती है। मतलब अभी ग्राउंड पे कोई वस्तु पड़ी थी, अभी ग्राउंड पे कोई वस्तु पड़ी थी, अब ये चली गई है ग्राउंड से बहुत ऊपर चली गई, यहाँ पे पहुंच गई है, तो कुछ हाइट पे पहुंच गई है ना, एच हाइट पे पहुंच गई। कितनी हाइट पे, एच हाइट पर पहुंच गई है। तो इसके पास कौन सी ऊर्जा है इस समय, स्थितिज ऊर्जा। यहाँ से रुकी थी, यहाँ पे जाके रुक गई है, तो इसने यहाँ से यहाँ पे चलने में कुछ काम किया होगा ना, वो काम क्या है इसका, वो स्थितिज ऊर्जा के रूप में यहाँ पे इसका संचित हो गया। उस स्थितिज ऊर्जा को, पोटेंशियल energy को, उसकी वैल्यू जो होती है वो एम जी एच होती है। मतलब एम जी एच। कैसे मैं बताता हूँ आपको, जो भी इसने यहाँ से यहाँ जाने में जो कार्य किया होगा, इस जमीन लेवल से ऊपर जाने में, वही जो कार्य है इसका स्थिति ऊर्जा के रूप में संचित हो गया। अब मैं आपको बता देता हूँ ये कितना फोर्स लग रहा है, एम इंटू जी फोर्स लग रहा है। अब ऊपर कितनी ऊंचाई पे गया, एच ऊंचाई पे गया है, तो जो पोटेंशियल energy हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, बल इंटू विस्थापन, क्योंकि जो कार्य होता है वो क्या होता है, बल गुणे विस्थापन ही तो होता है ना। और आप कहेंगे ये वाली दूरी क्यों नहीं ली, ये वाली दूरी नहीं लेंगे, हमने कौन सी दूरी यहाँ लेनी होती है, जो कि बल की दिशा में दूरी होती है, मतलब बल की दिशा में, बल इधर है तो दूरी भी इधर ही लेंगे, यही वाली सीधी, ठीक है। तो हाइट कितनी है, एच हाइट है, और डी की जगह हमने हाइट लिख दिया और बल की जगह एम जी लिख दिया, तो पोटेंशियल energy क्या आ जाएगी, एम जी एच। तो स्थितिज ऊर्जा जो होती है वो वस्तु की स्थिति के कारण जो उस पे energy होती है उसको हम स्थितिज ऊर्जा बोलते हैं। और जब कोई वस्तु गति कर रही होती है और गति के कारण जो energy होती है उसे क्या बोला जाता है, गतिज ऊर्जा बोला जाता है। तो आप समझ गए यांत्रिक ऊर्जा दो प्रकार की है, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा। और किसी की वस्तु, जो किस, कोई वस्तु है ना, उसके पास ये दोनों ऊर्जाएं एक साथ भी हो सकती हैं। जैसे ये वस्तु इधर जा रहा है ना, इधर जा रहा है, तो ये जमीन लेवल है, तो वेग भी है और इधर जा भी रहा है, तो स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा दोनों इसके पास है, ठीक है। अगर ये इस लेवल पे जा रहा है, अगर ये रेफरेंस लाइन है, ये जमीन है, तो इसकी स्थितिज ऊर्जा तो कांस्टेंट है और गतिज ऊर्जा अगर वेग इसके पास बढ़ती जा रही बढ़ती है तो गतिज ऊर्जा बढ़ती जा रही है। अगर कांस्टेंट चाल से चल रहा है तो गतिज ऊर्जा स्थितिज ऊर्जा दोनों का जोड़ क्या है, इसके पास नियत है यहाँ पे, ठीक है। आपको मालूम पड़ गया एम क्या है, द्रव्यमान है, और जी क्या है, गुरुत्वीय त्वरण है ये, और एच क्या है, ऊंचाई है, ठीक है। अगला टॉपिक है ऊर्जा संरक्षक का नियम। ऊर्जा संरक्षक का नियम को इंग्लिश में बोला जाता है law of conservation of energy, ठीक है। अब ये नियम क्या कहता है कि ये बहुत ही सरल नियम है, आप सभी को मालूम होगा। जो ऊर्जा है ना, दुनिया में जितनी भी ऊर्जा है उस ऊर्जा को हम ना ही खत्म कर सकते हैं और ना ही उसे उत्पन्न कर सकते हैं। बस हम ऊर्जा को क्या कर सकते हैं, एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते हैं। जैसे यांत्रिक ऊर्जा को हम विद्युत ऊर्जा में बदल सकते हैं और विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल सकते हैं और रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदल सकते हैं। ऐसे ही मतलब ऊर्जाओं को एक दूसरे में रूपांतरित केवल कर सकते हैं और हम नष्ट नहीं कर सकते हैं या उत्पन्न नहीं कर सकते हैं किसी भी ऊर्जा को, ठीक है। अब हमारे पास बहुत सारे उपकरण होते हैं जो एग्जाम में आपके पूछे जाते हैं उपकरण, वो पूछा जाता है ये उपकरण किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है। तो मैं आपको बता देता हूँ कुछ इंपॉर्टेंट उपकरण जो आपसे एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला आपको याद करना है डायनेमो, ठीक है, डायनेमो। जो डायनेमो होता है ना, ये क्या करता है, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा बदलता है। ये इसका एग्जाम्पल, जब टरबाइन, जो बड़े बड़े टरबाइन होते हैं बिजली उत्पन्न करने के लिए, जो पानी आता है वो घूमते हैं ना, तो वो यांत्रिक कार्य कर रहे हैं, उसके बाद उत्पन्न क्या होती है, बिजली उत्पन्न होती है। तो ये क्या करता है डायनेमो, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ठीक है। यहाँ आप लिख देंगे यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ठीक है, आप हो जाएगा, इलेक्ट्रिकल energy में बदलता है। ये हम शॉर्ट फॉर्म में लिख रहे हैं, आप नोट करना चाहें ये नोट कर सकते हैं। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है, ठीक है। अब दूसरा आपका मोमबत्ती में बता देता हूँ आपको, मोमबत्ती। मोमबत्ती क्या करता है, आप खुद सोचिए, जो रासायनिक ऊर्जा को क्या करता है, प्रकाश या ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। अरे ये इसमें ये रासायनिक चीज का बना होता है ना, तो ये उसका मोम गलता रहता है और हमें क्या देता है आउटपुट, हमें ऊष्मा देता है या ऊर्जा देता है। तो ये रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में बदल देता है, ठीक है। ये रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। समझ गए आप, सुन रहे हैं ना, ये रासायनिक ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। और तीसरा आपका solar cell, solar cell, solar cell आप सोचिए क्या कर रहा है, सोलर सेल आपके छत पे लगा हुआ है, वो क्या कर रहा है, क्या ले रहा है, सोलर energy ले रहा है ना, सौर ऊर्जा ले रहा है। तो वो सौर ऊर्जा को क्या कर रहा है, आपके घर में लाइट दे रहा है, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर रहा है, सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर रहा है, ठीक है। अब अगला आपको बताता हूँ विद्युत मोटर। मोटर आपके घर में लगी होगी जो पानी खींचने वाली, वो क्या कर रही है, उसको क्या दे रहे हैं, लाइट दे रहे हैं, तो वो इलेक्ट्रिकल energy को क्या कर रही है, वो यांत्रिक ऊर्जा में बदल रही है, ठीक है। तो ये विद्युत energy को क्या कर रही है, यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित कर रही है। ये विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित कर रही है, समझ पा रहे हैं। चलिए ठीक है, अब कुछ इंस्ट्रूमेंट की बात कर लेते हैं। जैसे सितार है आपका, सितार, सितार क्या कर रहा है बताइए, सितार। अब सितार को आप चलाते हैं तो आवाज, वो आवाज निकलती है ना, तो आप उसे हिलाते हैं, उसे बजाते हैं, तो क्या होता है, वो यांत्रिक ऊर्जा को क्या कर रहा है, ध्वनि ऊर्जा में बदल रहा है। यांत्रिक ऊर्जा को आप उपकरण जो है ना, ये सब उपकरण को देखते ही बता सकते हैं ये क्या क्या कर रहे हैं, ठीक है, ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित कर रहा है। और एग्जाम्पल है आपको बताते हैं, ट्यूबलाइट क्या कर रही है, ट्यूबलाइट सिंपल सी बात है, विद्युत ऊर्जा ले रही है और क्या कर रही है, प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित कर रही है, तो नहीं बताऊँगा। लाउड स्पीकर देखिए क्या कर रहा है, विद्युत ऊर्जा ले रहा है और क्या कर रहा है, आवाज दे रहा है, ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित कर रहा है, ठीक है। अब माइक्रोफोन देखिए क्या कर रहा है, माइक्रोफोन जो हम बोलते हैं तो ये हमारा क्या लेता है, आवाज लेता है, ध्वनि ऊर्जा, जैसे मैं बोल रहा हूँ माइक्रोफोन में, तो ये मेरी ध्वनि को क्या कर रहा है, विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित कर रहा है। एक file dot M P three file में परिवर्तित कर रहा है, तभी तो आपके यहाँ पहुँच रही है। तो इसने क्या किया, विद्युत सॉरी ध्वनि ऊर्जा को क्या किया इसने, विद्युत ऊर्जा में बदला। तो ये सब एग्जाम्पल आपको समझ में आ गए होंगे, ठीक है। तो ऊर्जा को हम ना ही खत्म कर सकते हैं ना ही उत्पन्न कर सकते हैं, ऊर्जा को केवल हम क्या कर सकते हैं, एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित कर सकते हैं, ठीक है। अगला हमारा जो टॉपिक है संवेग और गतिज ऊर्जा में परिवर्तन। मैंने आपको दोनों बता दिया है। देखिए गतिज ऊर्जा क्या होती है, One by two M V square. और इसके पहले हमने आपको बता दिया संवेग क्या होता है। संवेग होता है द्रव्यमान और वेग के गुणनफल को क्या कहते हैं? संवेग कहते हैं। अब दोनों में रिलेशन बनाना है। यहाँ देखिए m इंटू we है, यहाँ पे m और we square है, तो आप रिलेशन बहुत आसानी से बना सकते हैं। वन बाई टू, यहाँ पे मैं m स्क्वायर कर दूं, यहाँ we square हो जाएगा है ही, तो m स्क्वायर मतलब ऊपर मैंने m से मल्टीप्लाई कर दिया, नीचे भी m से मल्टीप्लाई करता हूँ। अब काइनेटिक energy one by two, नीचे m है, m इंटू we क्या है? संवेग है, तो ये p स्क्वायर हो जाएगा। तो ये रिलेशन है बहुत इजी सा। गतिज ऊर्जा बराबर संवेग का स्क्वायर अपॉन टू एम हो जाएगा। तो बहुत ही सिंपल है, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब ये आपसे क्वेश्चन पूछा था, बताइए अगर संवेग को मैंने तीन गुना बढ़ा दिया तो गतिज ऊर्जा में कितना परिवर्तन आएगा? अगर भैया इसको तीन गुना बढ़ा दोगे तो तीन का स्क्वायर नौ गुना गतिज ऊर्जा बढ़ जाएगी। अगर मैं दो गुना गत इसमें परिवर्तन करता हूं तो इसमें चार गुना परिवर्तन हो जाएगा। समझ पा रहे हैं आप? चलिए वेरी गुड। उसके बाद देखिए शक्ति, ये क्या आ गया? पावर। ये बहुत ईजी है, आपने कार्य अच्छे से पढ़ लिया ना। मान लिया जैसे ये वस्तु जो थी, मैं इसको पहले समझाता हूँ। एम द्रव्यमान की कोई वस्तु सी, बल लग रहा था इस पे, ये इसका विस्थापन यहाँ हो गया तो ये यहाँ पहुंच गई, तो इसको यहाँ से यहाँ पहुंचने में कितना टाइम लगा? टी। टी टाइम में हमने कुछ काम किया, इस बल ने कुछ काम किया। मैंने मान लिया टी टाइम में जो बल ने काम किया डब्लू है, तो एक सेकंड में बताइए कितना काम किया होगा? डब्लू बाई टी। शक्ति वही होती है। शक्ति क्या होती है? पर यूनिट टाइम में कोई बल कितना कार्य कर रहा है, या इसको बोला जाए कार्य करने की दर को शक्ति कहते हैं। बता दिया आपको, यदि कोई मतलब बल है या कोई कार्य करने वाला है वो टी समय में डब्लू कार्य करता है तो एक सेकंड में कितना करेगा? डब्लू बाई टी, और यही क्या हो जाएगा? पावर हो जाएगा। तो P is equal to क्या होता है? कार्य अपॉन टी। कार्य उस कार्य को करने में कितना समय लगा, दोनों के अनुपात को क्या कहते हैं? शक्ति। शक्ति का मतलब क्या हो जाएगा? एक सेकंड में किसी वस्तु के द्वारा किया गया कार्य कितना है, या किसी बल के द्वारा किया गया कार्य कितना है, या किसी कर्ता के द्वारा किया गया कार्य कितना है, उसे हम शक्ति कहते हैं। इंग्लिश में इसे पावर कहते हैं। और पावर भी क्या हो जाएगा? यह एक अदिश राशि हो जाएगा। और पावर का जो मात्रक क्या होता है? एसआई मात्रक है इसका वाट है। इसका एसआई मात्रक क्या है? वाट। वाट क्यों रखा गया आप पूछेंगे, एक वैज्ञानिक थे जेम्स वॉट, उनके सम्मान में रखा गया, ठीक है, जेम्स वॉट के सम्मान में रखा गया था, जेम्स वॉट के। शक्ति का एक और मात्रक होता है जिसे आपने सुना होगा अश्व शक्ति। अश्व शक्ति एक और मात्रक इसका है, वो क्या है? अश्व शक्ति, ठीक है।
अश्व अश्व शक्ति, ठीक है, अश्व शक्ति एक और इसका मात्रक है। और ये पूछा जाता है, इसको इंग्लिश में क्या बोलता है, हॉर्स पावर बोला जाता है। क्या बोला जाता है, हॉर्स पावर। अगर ये पूछा जाए कि एक हॉर्स पावर में कितना वाट होता है, ये आपको याद होना चाहिए, लिख लीजिए एक horse power is equal to सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है। एक horse power is equal to सात सौ छियालीस वाट के बराबर होता है, ठीक है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कन्वर्जन आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि एक वाट घंटा है, एक वाट आवर है, इसमें बताइए कितने जूल होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले मैं बता दूं, कार्य का मात्रक क्या होता है, जूल होता है, और वाट क्या होता है, डब्ल्यू अपॉन टी पावर होता है वाट ना, और वाट ये है आपका, और फिर टाइम से मल्टीप्लाई कर दूं सेकंड, तो टी टी कट जाएगा तो क्या आ जाएगा, कार्य आ जाएगा ना, कार्य आ जाएगा। तो एक वाट इंटू सेकेंड बराबर क्या होगा, कार्य के एक जूल के बराबर होता है, एक जूल के बराबर होता है। अब पूछा जाता है एक वाट घंटा, एक वाट आवर कितने जूल के बराबर होता है। अगर ये पूछा जाए एक वाट आवर कित, ये आवर है, ठीक है, ठीक है, ये कितने जूल के बराबर है, अगर ये पूछ लिया जाए तो मैं बता दूं इसको, देखिए एक वाट, डब्ल्यू से लिखिए अच्छा लगेगा ना, डब्ल्यू आवर का मतलब सेकंड में बदलते हैं तो छत्तीस सौ सेकंड होते हैं एक घंटे में, ठीक है, इसको सेकंड में बदल दिया। अब देखिए मैं इसको लिख दूंगा छत्तीस सौ कॉमन ले लिया, छत्तीस सौ बाहर आ जाएगा तो ये क्या हो जाएगा, एक वाट आवर, और एक वाट आवर में कितना जूल होता है, एक जूल होता है, तो इज इक्वल टू क्या आ जाएगा, छत्तीस सौ जूल आ जाएगा, ठीक है। तो छत्तीस सौ हमारा क्या आ जाएगा, जूल आ जाएगा, ठीक है, छत्तीस सौ जूल। तो एक watt hour is equal to कितना होता है, एक watt hour is equal to three point six into ten to power three joule के बराबर होता है। समझ गए आप, चलिए ठीक है। अगर आपसे पूछ लिया जाए एक किलो वाट घंटा, एक किलो वाट की जगह क्या आ जाए, किलो वाट, एक किलो वाट घंटा, तो एक किलो वाट बराबर क्या होता है, थाउजेंड वाट होता है। किलो आ गया ना, समझ गया, किलो मतलब थाउजेंड का फैक्टर जुड़ जाएगा। तो यहाँ पे एक वाट घंटे में इतना जूल है तो एक किलो आ गया तो टेन टू पावर थ्री और जुड़ जाएगा, तो three point six into ten to power six joule हो जाएगा। बहुत ईजी है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गया, सारे कन्वर्जन आपको समझ में आ गए। तो होप आपको कार्य, ऊर्जा और शक्ति का जो कंसेप्ट है आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब जो एग्जाम में क्वेश्चन आया जब वो हम अपलोड करेंगे आपको मालूम पड़ जाएगा क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, लिख के बताइएगा कमेंट करके हमें अच्छा लगा हो आपको तो। अगर अच्छा वीडियो लग रहा हो तो प्लीज़ बताइए, मैं जल्दी जल्दी कंटिन्यू कर सकूँ सारे वीडियो। इसके बाद हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, गुरुत्वाकर्षण। उसके बारे में मैं पूरी डिटेल में बताऊंगा। गुरुत्वाकर्षण पढ़ने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हर एग्जाम में आपसे एक क्वेश्चन तो आ ही सकता है, इसमें गुरुत्वाकर्षण पूछा ही जाता है लगभग, ठीक है। तो गुरुत्वाकर्षण बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस तरीके से धीरे धीरे हम जल्दी से जल्दी कंप्लीट कर देंगे। आपके जो एग्जाम आने वाले हैं उससे पहले मैं कंप्लीट कर दूंगा। तो यही पढ़ के चले जाइए, आपका बहुत अच्छे से एग्जाम हो जाएगा। स्क्रीन पर आपके चार वीडियो आ रहे हैं, अगर ये वीडियो आप देख लेते हैं तो आपके लिए बेनिफिशियल ही होंगे, क्योंकि ये आपके एग्ज़ाम के रिलेवेंट बनाए गए हैं। हम आपसे मिलेंगे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए नमस्कार।